Hello everyone, refraction of light chapter का नेक्स्ट टॉपिक समझ लेते हैं जिसका नाम है Lens. इसमें हम लोग जानेंगे, समझेंगे कि Lens क्या है, कितने प्रकार के होते हैं, किस तरह बनाए जाते हैं, ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। और उसके साथ साथ ये जो Lens टॉपिक है ना, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट चैप्टर का, प्रकाश के अपवर्तन चैप्टर का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि अगर आप लोग ये नहीं पढ़े ना टॉपिक तो प्रकाश के अपवर्तन चैप्टर का पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि उसका जो मेन फोकस है वो है Lens पर। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी आप लोगों को Lens जानना। तो Lens किसे कहते हैं? आप normally daily by daily lens से रूबरू होते होंगे। चश्मे में Lens होता है जिससे प्रकाश आर पार हो सकता है, लेकिन मैं फिर भी यहाँ पर डिफिनेशन लिख दी हूँ। दो पृष्ठों से घिरा हुआ कोई pardarshi madhyam जिसका एक या दोनों पृष्ठ गोलीय होते हैं, Lens कहलाता है। मतलब क्या? दो पृष्ठ यानी कि दो सरफेस से घिरा कोई pardarshi madhyam. pardarshi madhyam का मतलब होता है जिससे प्रकाश आर पार हो जाए। वह वस्तु या फिर वह माध्यम जिससे प्रकाश आर पार हो जाए उसे pardarshi madhyam कहते हैं। तो वह दो pardarshi madhyam का पृष्ठ होना चाहिए। जैसे कि आप लोग कांच देखे हैं लोग, चलिए मैं आप लोगों को कांच से समझा देती हूँ कि Lens किसे कहते हैं। कांच जिसमें दो पृष्ठ होता है, एक मिनट ये लीजिए, मान लीजिए ये एक नोटबुक है, इसको आप लोग कांच समझ लीजिए। कांच, इसकी मोटाई ये है, इसकी इतनी मोटाई है, और उसके साथ साथ आप समझिए कि ये हो गया कांच का पहला पृष्ठ और ये हो गया दूसरा पृष्ठ, ये हो गया फर्स्ट सरफेस, ये सेकंड सरफेस, यानी कि ये दो पृष्ठों से घिरा हुआ है और इससे प्रकाश आर पार हो सकता है। कांच है, नोटबुक नहीं समझिए, थोड़े देर के लिए इसको कांच समझिए, इससे प्रकाश आर पार हो सकता है, यानी कि एक pardarshi madhyam है और इसका ये पहला पृष्ठ, ये दूसरा पृष्ठ, दो दो पृष्ठों से घिरा हुआ pardarshi madhyam, ये क्या है, एक कांच हो गया। इसी तरह बिल्कुल Lens होता है, वो भी इसी तरह होता है, दो पारदर्शी माध्यमों से घिरा होता है। लेकिन Lens और कांच में फ़र्क इतना होता है कि जो कांच होता है, ये कांच है, इसका दोनों पृष्ठ जो होता है, दोनों पृष्ठ समतल होता है, बराबर होता है। देखिए ये बराबर है, ये बराबर है, जैसे कि कांच का दोनों पृष्ठ समतल होता है इस तरह, ये वाला भी सरफेस समतल है, ये वाला भी बराबर है, यानी कि दोनों पृष्ठ समतल है, उसको कांच बोल देंगे। लेकिन Lens में ऐसा नहीं होता है। Lens में जो होता है ना, उसमें जो पृष्ठ होते हैं, या फिर एक पृष्ठ गोलीय या फिर दोनों पृष्ठ गोलीय होते हैं, यानी कि एक गोले का भाग होते हैं, उसे बोलते हैं Lens. जैसे कि मान लीजिए एक समतल हो गया, अगर उसमें एक इस तरह है तो लग रहा है ना कि ये गोलियां है, गोले का भाग जैसे कि काट लिया गया है गोले से, तो इस तरह के, इस तरह अगर आप लोगों को कांच मिल जाएगा तो उसको क्या बोल देंगे, Lens बोल देंगे। या फिर इस तरह आप लोगों को मिल जाएगा तो इसको भी आप लोग Lens बोल देंगे, इस तरह भी मिल जाएगा इसको भी Lens बोल देंगे, इस तरह भी मिलेगा इसको भी Lens बोलेंगे।
क्यों? क्योंकि एक देखिए इसमें इसका एक पृष्ठ समतल है और एक पृष्ठ क्या है, गोलीय है, गोले का भाग है। इसमें भी एक पृष्ठ समतल, एक पृष्ठ गोलीय है, इसमें तो दोनों पृष्ठ गोलीय है। तो यही बोल रहा है कि दो पृष्ठों से घिरा हुआ कोई pardarshi madhyam, दो पृष्ठ, एक और दो, दो पृष्ठों से घिरा हुआ कोई pardarshi madhyam जिसका एक या दोनों पृष्ठ गोलीय है, यहाँ पर एक पृष्ठ, यहाँ पर दोनों पृष्ठ गोलीय होते हैं, उसे Lens कहते हैं। तो कांच और Lens में अंतर समझ में आ गया होगा। कांच में दोनों पृष्ठ समतल, Lens में एक या दोनों पृष्ठ गोलीय, सिंपल समझ में आ गया। अब जो होता है, Lens को दो भागों में बांटा गया है, Lens को दो भागों में बांटा गया है। पहला है उत्तल Lens और दूसरा है अवतल Lens. उत्तल Lens को कॉन्वेक्स Lens और अवतल Lens को concave Lens बोलते हैं। उत्तल Lens देखिए इस तरीके का होता है, अच्छा से बना दो इस तरह और अच्छा से, ये होता है अवतल Lens, ठीक है, सॉरी ये होता है उत्तल Lens और अवतल Lens ऐसे होता है। ये क्या हो गया, अवतल Lens, concave Lens. देखिए Lens तो आप लोग समझ गए, Lens को दो भागों में बांट दिया गया, कॉन्वेक्स Lens और concave Lens. Convex Lens का जो होता है ना, वो बीच में मोटा होता है कॉन्वेक्स Lens, और साइड में किनारों में देखिए किनारों में पतला होता है। तो वैसा Lens जो बीच में मोटा, बीच में मोटा और किनारों पर पतला हो, उस तरह के Lens को बोलते हैं कॉन्वेक्स Lens. और वैसे Lens जो बीच में पतला और किनारों पर देखिए मोटा है, तो वैसा Lens जो बीच में पतला और किनारों पर मोटा हो उसे क्या कहते हैं, कॉनकेव, यानी कि अवतल Lens. और इसको आप लोग कैसे याद कर लेंगे, बहुत आसान से एक ट्रिक बता देती हूँ। देखिए उत्तल, उत्तल मतलब उठा हुआ, यानी कि वैसा Lens जो बीच में से उठा हुआ हो उसे क्या बोलेंगे, उत्तल। उत्तल मतलब उठा हुआ, तो उत्तल Lens जो बीच में उठा हुआ हो उसे क्या बोलेंगे, उत्तल Lens. अवतल Lens जो बीच में धंसा हुआ है, देखिए बीच में धंसा है, इसे क्या बोलेंगे, अवतल Lens. सिंपल, यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखिए इसको ज़रा मैं छोटा सा बना दे रही हूँ ताकि बाकी सब जगह पर लिखने का जगह मिल जाएगा। ये हो गया अवतल, सॉरी उत्तल, और ये क्या हो गया, अवतल। अब देखिए कैसे बनता है ये जो उत्तल और अवतल Lens होता है वो कैसे बनता है, ये समझ लेते हैं, ठीक है। देखिए इसमें दो गोला लिया जाता है, कांच का दो गोला, एक ये और एक ये, दो गोला लिया जाता है दोनों कांच का। और क्या किया जाता है, इन दोनों गोलों को एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कर दिया जाता है, जैसे कि इस तरह, इस तरह हल्का सा, ये हो गया। एक गोले को दूसरे गोले के ऊपर ओवरलैप कर कर इस तरह रख दिया जाता है और उसको इस तरह से हमें मिल जाता है एक। देखिए इसी भाग को, इतना जो भाग है ना, इसी भाग को बोला जाता है उत्तल Lens. ये बिल्कुल इस तरह दिख रहा है ना, इतना को निकाल लिया जाता है और इसी को चश्मे में या फिर जहाँ पर भी यूज़ करना होता है वहाँ पर यूज़ किया जाता है। तो दो गोलों से मिलकर बना होता है, दो गोलों से काट दिया जाता है Lens को और निकाल दिया जाता है और वही बन जाता है। इस तरह अगर है शेप तो उत्तल Lens. उसी तरह अवतल Lens को भी बनाया जाता है, इसमें भी दो गोला का यूज़ किया जाता है। मान लीजिए एक ये गोला कांच का ले लिए और दूसरा गोला अच्छा से, ठीक है, और दूसरा गोला एक ले लिए। और इसमें क्या किया जाता है, अवतल Lens बनाना है तो देखिए यहाँ से इस तरह जोड़ दिया जाता है, ज्वाइंट कर दिया जाता है, बीच में कांच भर दिया जाता है। तो देखिए इतना दूर का, इतना दूर का बिल्कुल अवतल दर्पण, सॉरी अवतल Lens की तरह लग रहा है ना। तो ये हो गया अवतल Lens. तो दो गोलों से मिलाकर बनाया जाता है, चाहे वो कोई भी Lens हो, ठीक है। इसीलिए तो उसका पृष्ठ गोलीय होगा, स्फीयर से निकाला जाएगा तभी तो उसका पृष्ठ गोलीय होगा ना। तो ये यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखिए तो इसका डिफिनेशन आप लोग कैसे याद करेंगे, वैसा उत्तल Lens का वह Lens मैं बोल दे रही हूँ, आप लोग लिख लीजिए। वह Lens जो बीच में मोटा और किनारों पर पतला हो उसे उत्तल Lens, और वह Lens जो बीच में पतला और किनारों पर मोटा हो उसे क्या कहते हैं, अवतल Lens. सिंपल हो गया। आगे बढ़िए। अब देखिए, अरे ये क्यों मिटा दी, इसको नहीं मिटाना था इस तरह। और उत्तल Lens के भी कुछ रूप होते हैं, अलग-अलग रूप। देखिए पहला तो रूप है उत्तल Lens का ये, ये अपना खुद का रूप ये इस तरह का। देखिए जो उठा हुआ हो उसे क्या कहते हैं, उत्तल Lens. तो उठा हुआ, तो एक ये उठा हुआ है, एक ये उठा हुआ है। आप देखिए ना ध्यान से, एक ये और एक ये, दोनों तरफ से उठा हुआ है, इसीलिए उत्तल, दो बार उत्तल, इसीलिए लिख दीजिए उभय प्लस उत्तल, इसीलिए इसका क्या हो जाएगा, ubhyotal नाम हो जाएगा। मतलब आप सोच रहे होंगे कि ये मैं क्या बताने लगी, ये मैं टाइप्स बता रही हूँ। उत्तल Lens का टाइप अलग अलग रूप होता है, तीन रूप होता है उत्तल Lens का, जरा उसको समझ लीजिए। पहला तो ये खुद का रूप होता है, इसका रियल रूप, कि इसको उत्तल Lens भी बोल सकते हैं और ubhyotal भी बोल सकते हैं, बात एक ही है। और एक होता है इस तरह, एक समतल होगा और एक तरफ से इस तरह उठा हुआ होगा। तो देखिए पहला पृष्ठ क्या है, समतल, तो समतल लिख दीजिए, और प्लस ये क्या उठा हुआ है तो उत्तल लिख दीजिए, क्योंकि उठा हुआ को क्या बोलते हैं, उत्तल। तो समतल प्लस उत्तल क्या हो जाएगा, इस Lens का नाम हो जाएगा samtalotal. samtalotal वैसे बहुत डिफिकल्ट नहीं है, बहुत आसान है। समतल है और उत्तल है, समतल प्लस उत्तल samtalotal. उसी तरह एक और होता है, देखिए ये हो गया उत्तल, सॉरी ये इस तरह होता है और फिर यहाँ से इसी तरह होता है। ये देखिए कुछ इसी तरह का होता है, थोड़ा सा एक मिनट अच्छा से बना दूँ, एक इस तरह, इस तरह, ठीक है, इस तरह होता है। देखिए इसको अंदर से देखेंगे तो ये धंसा हुआ है, क्या हुआ है, धंसा हुआ है। और इस धंसे हुए Lens को क्या बोलते हैं, अवतल। तो पहले अवतल लिखिए और प्लस ये देखिए बाहर से उठा हुआ है तो अवतल प्लस उत्तल क्या हो जाएगा, अवतल प्लस उत्तल अवतलोत्तल, अवतलोत्तल, ठीक है। तो ये हो गया तीन टाइप उत्तल Lens का, याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। उभय प्लस उत्तल ubhyotal, समतल प्लस उत्तल समतलोत्तल, ये है अवतल और ये है उत्तल, तो अवतल प्लस उत्तल अवतलोत्तल। उसी तरह इसमें भी होता है, अवतल Lens के भी तीन रूप होते हैं। एक तो खुद का इसका रियल रूप ये वाला, देखिए ये होता है अवतल, ये दोनों तरफ से क्या है, धंसा हुआ है, इसीलिए दो बार उभय प्लस अवतल, उभय प्लस अवतल, ubhyotalavtal, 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 सिंपल, ठीक है, ubhyotalavtal ही होता है, हाँ ubhyotalavtal. अब देखिए इसी तरह इसमें भी होता है, ऐसे एक समतल होता है और फिर इस तरह अंदर की तरफ धंसा हुआ है, तो समतल प्लस उत, ये क्या है, धंसा हुआ है तो अवतल, तो समतल प्लस अवतल क्या हो जाएगा, samtalavtal, samtalavtal, ठीक है, ये samtalavtal इस Lens का नाम हो गया। उसी तरह एक और होता है, एक ऐसे, एक ऊपर से उठा हुआ फिर एक अंदर से धंसा हुआ, ऐसे ऐसे होता है। तो देखिए पहले उठा हुआ है तो उत्तल और प्लस अंदर की तरफ धंसा हुआ है तो अवतल, तो उत्तल प्लस अवतल उत्तलावतल, उत्तलावतल। वैसे ये नाम सुनकर काफ़ी हंसी आ रही होगी, लेकिन यही है इसका नाम, ubhyotal, samtalotal, और ये है अवतलोतल, और ये हो गया ubhyotalavtal, ubhyotalavtal, और ये हो गया samtalavtal, और ये हो गया उत्तलावतल। बहुत ही, ही अमेजिंग नाम है, ठीक है। तो यहाँ तक आप लोग फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। अब चलिए ज़रा आगे समझ लेते हैं उत्तल Lens और अवतल Lens के कुछ पॉइंट्स के बारे में। उत्तल Lens में देखिए, उत्तल Lens इन दोनों के बीच का सेंटर को बोलते हैं हम लोग प्रकाश केंद्र। इस बीच के सेंटर को क्या बोलते हैं, प्रकाश केंद्र। चाहे वो उत्तल हो चाहे वो अवतल हो। अगर मैं गलती से सिर्फ एक में बता ली तो आप लोग समझ जाइएगा कि दोनों में बराबर ही है। तो चाहे इसका सेंटर हो या फिर इसका सेंटर हो, क्या कहलाएगा, प्रकाश केंद्र, ठीक। अब देखिए Lens जिस दो गोलों से मिलकर बना होता है उसके केंद्र को बोलते हैं वक्रता केंद्र। जरा समझिए, प्रकाश केंद्र को मिटा दो। देखिए इस वाले भाग को देखिए, ऐसा लग रहा है ना जैसे कि ये एक गोले से मिलकर बना हुआ है। इसका सर्किल पूरा किया जाएगा तो ये एक गोला बन गया। उसी तरह ही इसको देखिए, ये भी लग रहा है कि ये गोले से मिलकर बना हुआ है। वैसे तो बना हुआ तो है ही है, तो लगेगा ही ना। तो देखिए ये दो गोलों से जिस ये Lens जिन दो गोलों से मिलकर बना होता है, इन गोलों के केंद्र को, सेंटर को, सेंटर का है इस गोले का सेंटर ये है, इस केंद्र को चाहे इसका हो चाहे फिर इसका हो, दोनों को क्या बोला जाएगा, वक्रता केंद्र। तो सबसे पहले तो प्रकाश केंद्र बता दी, दूसरा क्या हो गया, वक्रता केंद्र, Center of Curvature. वक्रता केंद्र को सी से सूचित किया जाता है, ये सी, ये पहला गोला है तो सी वन और इसको मान लीजिए सी टू, ठीक है, तो सी वन और सी टू। तो Lens जिस गोले का भाग होता है उसके केंद्र को क्या कहते हैं, वक्रता केंद्र कहते हैं। ये डेफिनेशन लिख लीजिएगा वीडियो को स्लो कर कर। इसमें भी उसी तरह होता है, इसको देखिए ये भी लग रहा है कि एक गोले से मिलकर बना हुआ है, बिल्कुल उसी तरह ये भी लग रहा है कि एक गोले से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। तो इसके केंद्र को, इसके भी केंद्र को क्या बोला जाएगा, वक्रता केंद्र। इसको भी सी वन और सी टू लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, हो गया। और आगे देखिए, जो वक्रता केंद्र और दोनों वक्रता केंद्र और ये जो प्रकाश केंद्र है, इन तीनों को मिलाने वाली एक सीधी रेखा खींचिए और इसी रेखा को, ये जो आप सीधी रेखा खींच दिए तीनों को मिलाकर, इसी रेखा को बोला जाता है मुख्य अक्ष। क्या बोला जाता है, मुख्य अक्ष। उसी तरह इसमें भी ये तीनों रेखा को, तीनों बिंदुओं को मिलाएंगे तो ऐसे मिलेगा, तो इस रेखा को आप लोग क्या बोलेंगे, मुख्य अक्ष। दोनों में बात एक ही है। तो Lens के सेंटर को बोलते हैं प्रकाश केंद्र। Lens जिन दो गोलों से मिलकर बना हुआ होता है उसके सेंटर, उसके केंद्र को बोलते हैं वक्रता केंद्र। और उन तीनों को एक सीधी लाइन से मिला दीजिए, उसको क्या बोलते हैं, मुख्य अक्ष। ठीक, यहाँ तक क्लियर हुआ। अब आगे देखिए, आगे देखिए, अब देखिए मैं यहाँ पर एक उत्तल Lens बना रही हूँ और यहाँ पर एक अवतल Lens बना रही हूँ। अब जरा आगे समझिए फटाफट। देखिए इसके सामने सीधा लाइन खींच दी, ये क्या हो गया, मुख्य अक्ष। इसके सामने भी ये सीधा लाइन मुख्य अक्ष। बीच वाला क्या हो गया, प्रकाश केंद्र। प्रकाश केंद्र को ओ से सूचित किया जाता है, ये भूल गई थी मैं। देखिए प्रकाश केंद्र को ओ से सूचित किया जाता है, इसमें भी, इसमें भी ओ। ठीक है, ये हो गया इसका सी वन और ये हो गया इसका सी टू।
ठीक है, क्या हो गया सी टू। और उसी तरह, और देखिए एक और बात, हाँ, आगे समझिए, मैं आपको बता रही हूँ इसमें भी। अब देखिए ये उत्तल Lens का सी वन इधर होता है, सी टू इधर होता है, और अवतल Lens का जो सी टू होता है ना, सी टू वो इधर होता है और सी वन इधर होता है। ये क्यों होता है मैं अभी बता रही हूँ, टेंशन नहीं लीजिए। इसका सी वन, उत्तल Lens का सी वन यानी कि वक्रता केंद्र जो पहला है वो दाएं बाएं तरफ और इसका दाएं तरफ होता है। ये क्यों हो रहा है बता रही हूँ, आगे समझिए। पहले देखिए उत्तल Lens के मुख्य अक्ष, ये मुख्य अक्ष है ना, इसके समांतर जो किरणें आती है ना, देखिए उनके साथ क्या होता है। ये मुख्य अक्ष के समांतर किरणें आई और जब भी, भी उत्तल Lens के मुख्य अक्ष के समांतर किरणें आती है तो वो एक बिंदु पर मिलती हैं, ये बिंदु पर। अब जितनी भी किरणें आएंगी ये वाले बिंदु पर, अब जितनी भी किरणें आएंगी, आप कितना भी लाखों करोड़ों जितना भी किरण भेजना है इस मुख्य अक्ष के समांतर भेजिए, सारा इसी बिंदु पर मिलेंगी। सारा जितनी भी किरणें होंगी सभी इसी बिंदु पर मिलेंगी, ठीक है, जितनी भी किरणें होंगी। तो क्या हो रहा है, मुख्य अक्ष के समांतर उत्तल Lens में मुख्य अक्ष के समांतर आती किरणें एक बिंदु पर मिल रही हैं, इकट्ठा हो रही हैं, और एक बिंदु पर मिलने को बोलते हैं अप सॉरी अभिसारित होना, और इसीलिए उत्तल Lens को एक और नाम दे दिया गया अभिसारी Lens. क्यों? क्योंकि यहाँ मुख्य अक्ष के समांतर किरणें एक बिंदु पर अपवर्तन के बाद एक बिंदु पर आकर मिल रही हैं, अभिसरित हो रही हैं, इकट्ठा हो रही हैं, और इकट्ठा होने को ही बोला जाता है अभिसरित होना, और इसीलिए उत्तल Lens को अभिसारी Lens बोला जाता है, ठीक है। उसी तरह और जिस बिंदु पर ये इकट्ठा होती है ना, इस बिंदु को बोला जाता है मुख्य फोकस। क्या बोला जाता है? मुख्य फोकस। और यहाँ पर सी टू है तो मैं यहाँ पर एफ टू लिख सकती हूँ, तो एफ टू क्या हो गया, मुख्य फोकस, और यहाँ पर सी वन है तो यहाँ पर एफ वन। यहाँ ये जो मेन फोकस जो होता है ना, मुख्य फोकस, वो एफ टू ही होता है। ये तो एफ वन जो है, ये एफ वन ये डुप्लीकेट होता है, एफ वन से कोई काम वाम नहीं होता है, एफ टू से ही हम लोगों का मेन काम होता है। तो एफ टू इसीलिए इसका मुख्य फोकस क्या हो जाता है, एम एफ टू। तो फोकस, मुख्य फोकस का डिफिनेशन क्या होगा, मुख्य अक्ष के समांतर आती किरणें उत्तल Lens से अपवर्तन के बाद जिस बिंदु पर मिलती है उसे क्या बोलते हैं, मुख्य फोकस। और मिलने के कारण, अभिसरित होने के कारण उत्तल Lens को अभिसारी Lens बोला जाता है, ठीक। आप लोग वीडियो को स्लो कर कर लिख लीजिएगा। उसी तरह यहाँ पर देखिए अवतल Lens में ध्यान दीजिए, इसमें जो किरणें हैं ना, अगर मुख्य अक्ष के समांतर आ रही हैं तो देखिए क्या होता है। मुख्य अक्ष के समांतर आती किरणें अवतल Lens में, इस मुख्य अक्ष के समांतर आती किरणें अवतल Lens में मिलती नहीं बल्कि एक दूसरे से फैलती चली जाती हैं, इस तरह फैलती हुई चली जाएंगी। जितनी भी किरणें मुख्य अक्ष के समांतर आएंगी ना, एक दूसरे से इस तरह फैलती चली हुई जाएंगी। आपको देखकर कभी लगता है कि एक दूसरे से मिलेंगी? नहीं, एक दूसरे से फैलती चली जा रही हैं। लेकिन हम इन्हें ज़बरदस्ती मिलाते हैं पीछे की तरफ खींचकर, पीछे की तरफ खींचकर। देखिए यहाँ पर इस तरह पीछे अगर मिलाए तो इस बिंदु पर मिल रही हैं।
ठीक है, बहुत अच्छा। लेकिन ये क्या हो रहा है, मुख्य अक्ष के समांतर आती किरणें फैलती चली जा रही हैं, तो फैलने को बोलते हैं अपसारित होना, और इसीलिए अवतल Lens को एक और नाम दे दिया गया है अपसारी Lens. क्या नाम दे दिया गया है? अपसारी Lens. क्यों? क्योंकि मुख्य अक्ष के समांतर आती किरणें अवतल Lens में अपवर्तन के बाद फैलती चली जाती हैं, जिसके वजह से हम लोग अवतल Lens को क्या बोलते हैं, अपसारी Lens. अब देखिए इसका मुख्य फोकस क्या हो गया, ये, क्योंकि ये यहाँ पर मिल रही है ना F2, तो यहाँ पर F2 बन जाएगा, तो यहाँ पर F2 क्या हो गया, मुख्य फोकस, मुख्य फोकस, और यहाँ पर F1 duplicate हो गया। यही कारण है, देखिए दोनों में F2 F2 लाने के लिए ही हम लोग क्या किए थे, इसको C1 को इसमें बाएं तरफ लिखा गया है तो इसमें दाएं तरफ लिखा गया है, इसमें दाएं तरफ C2 को लिखा गया है तो इसमें C1 को दाएं तरफ लिखा गया है। यही कारण है कि दोनों का जो है ना मुख्य फोकस वो F2 F2 हो। लीजिए यहाँ तक स्क्रीनशॉट लीजिए फटाफट। तो यहाँ तक समझ में आ गया। अब जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हम लोग जानेंगे उत्तल या अवतल Lens से प्रतिबिंब निर्माण, यानी कि उत्तल या अवतल Lens से कैसे प्रतिबिंब बनाया जाता है, अलग-अलग जगह पर अलग-अलग वस्तुओं को रखकर कैसे प्रतिबिंब इमेज बनेगा, ये सारी चीज़ें नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।